Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2023 examination जो कि 27 अगस्त को कंडक्ट करवाया गया था, इससे रिलेटेड एक ऑफिशियल पब्लिक नोटिस जारी किया गया है जिसमें फाइनल आंसर की आप सभी के साथ शेयर की गई है। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस आंसर की को जरूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि आपको अपने रिजल्ट का आइडिया इसी आंसर की से पता चल जाएगा कि आप एग्जाम क्वालिफाई कर पाए हो या फिर नहीं कर पाए हो। सो, आपको इस वीडियो में कुछ स्टेप्स मैं बताऊंगी, अपने मोबाइल फोन में भी उन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपनी आंसर की जरूर चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको जाना है मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसका लिंक यहाँ पर आप देख सकते हो एंड ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। यहाँ पे व्हाट्स न्यू पर जैसे ही आप देखोगे व्यू ऑल पर क्लिक करना है। इनके नोटिस बोर्ड में सबसे पहला नोटिस ये आपको दिखेगा स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट 2022। इस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने एक इस तरह इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहला नोटिस यही है जो कि अभी कुछ देर पहले ही जारी किया गया है। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने एक इस तरीके की पीडीएफ ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हो इस पीडीएफ में लिखा हुआ है कि जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था 27 अगस्त को, उसकी ऑफिशियल आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो। एंड आंसर की कैसे चेक करनी है, इसी पेज पर जब नीचे की ओर क्लिक करोगे, आप सभी स्टूडेंट्स मुझे बता दीजिए, ये डायरेक्टली पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देती हूँ, ठीक है। सो जैसे ही आप नीचे की ओर बढ़ोगे, ये पेपर वन की आप देख सकते हो, teaching and research aptitude paper one provisional answer key है। सो जैसे ही आप लोग यहाँ पर देखोगे आपको सारे ऑप्शंस नजर आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर पेपर है, आपका क्वेश्चन पेपर है, इसके आंसर्स दिए हुए हैं। आप सभी स्टूडेंट्स इसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन वाइज आपकी आंसर की जारी की गई है। यहाँ पर देख सकते हो सब्जेक्ट कोड टू केमिकल साइंस। यहाँ तक ये जो 50 क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, ये जो 50 क्वेश्चंस दिख रहे हैं ये आपके पेपर वन के हैं। एंड इसके बाद इसके बाद ये देख सकते हो paper subject code two chemical science, नीचे बढ़ेंगे तो सब्जेक्ट कोड थ्री है, कॉमर्स यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस तरीके से डायरेक्टली आप सभी स्टूडेंट्स फटाफट से अपनी आंसर की चेक कर लीजिए। आपको पता है टोटल 150 क्वेश्चंस आपने दिए थे, इन्हीं से आपको पता चल जाएगा, इसी आंसर की से आप लोगों को पता चल जाएगा कि एग्जाम आपका क्वालिफाई हो पाया है या फिर नहीं हो पाया है। ओके, सो कोई भी डाउट अगर आपको रहता है, अभी भी अगर समझ नहीं आ रहा ये देखने के बाद भी कि आंसर की को कैसे चेक किया जाए, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आपकी हेल्प करूंगी।
हमें यही उम्मीद है कि आप सभी स्टूडेंट्स का एग्जाम ज़रूर क्वालिफाई हो जाएगा। एंड इसके लिए आप लोग अपने मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन का जो असिस्टेंट प्रोफेसर के नोटिफिकेशन आई है उस फॉर्म पर भी ध्यान दीजिएगा। सेट एग्जाम या नेट एग्जाम क्वालिफाई होने के बाद आप इस फॉर्म को ज़रूर भर सकते हो। सो इसके Paper 1 Preparation के लिए कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं, जिसमें हम आपको फुल सिलेबस नोट्स, एमसीक्यूज और टेस्ट सीरीज देते हैं। Examination के प्रीवियस पैटर्न को एनालाइज करने के बाद, उसके लेवल को एनालाइज करने के बाद ये कंप्लीट कोर्स बनाए गए हैं। एंड गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इसको ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 2000 रुपीज़। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ फटाफट से आंसर की चेक कर लीजिए, यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि एग्जाम क्वालिफाई कर पाओगे या नहीं, और फिर अगले एग्जाम की आप उस अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हो। फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए, डेमो वीडियोस के लिए आप Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है MPPSC Paper 1। आपके सामने कोर्स आ जाएगा जहां पर कुछ फ्री वीडियोस भी अवेलेबल हैं जो कि आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएंगी। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the.